ओम नमा शिवाई बोलिये देवाधि देव महादेव की भक्तों भोले नात सत्य हैं भोले नात ही शिव हैं और भोले नात ही सुन्दर हैं भोले शंकर ही आदी हैं और भोले शंकर ही अंग ऐसे भोले हैं मेरे भोले बाबा जो मात्र सच्ची श्रत था सच्चे भाव के साथ अरपित किये गए एक लोटा गंगा जल से ही प्रसन्न हो जाती है कहते हैं जो प्राणी भगवान शिव के पावन सोमवार के व्रत रखता है उन्हें श्रद्धा से गंगा जल वो बेल पत्री त्यादी अरपित करता है और साएकाल सोमवार की व्रत कथा का श्रमन कर एक समय फला हार कर भगवान शिव का प्रसाथ प्राप्त करता है वह प्राणी जीवन के समस्त सुख भोक कर अंत में शिव लोग को प्राप्त करता है तो आईए सुनते हैं भगवान शिव के पावन सोम वार व्रत की पावन कथा एक बार फिर बोली देवाधि देव महादेव की पावन सोम वार व्रत गाथा श्रद्धा से जो सुनता सुनाता हो कल्यान जी पाता है शिव से वर्दान जी शिव भगती में तन मन रंग लो भगतो नमस शिवाए सुमिर लो शिव नाम जी पाता है शिव से वर्दान जी पाता है शिव से वर्दान जी भगतों सोम वार व्रत की कथा कुछ इस प्रकार है किसी नगर में एक साहुकार सेट अपनी धर्म पत्नी के साथ रहता था जीवन में धन धानने की कोई कमी नहीं थी परन्तु एक ही दुख था उन्हें के उनके कोई संतान नहीं थी दोनों प्रत्येक सोमवार को भगवान शिव का व्रत करते उन्हें गंगा जल बेल पत्री त्यादी अर्पित करते साइकाल पूजन आर्तिकर फल प्रसाथ ग्रहन करते और कातर स्वर में भोले नाथ से व्रातना करते कि भगवान जीवन में सक कुछ दिया है परन्तु एक उत्र की कमी है प्रभू कृपा करो दीनानाथ दया करो समय व्यतीत होता गया भक्तों एक एक कर सोले सोमवार व्यतीत हो गए और सोलवे सोमवार के व्रत के पश्चात जब दोनों की मुराद उन नहीं हुई तो वो रो रो कर भगवान शीव से ये प्रार्थना करने नहीं दिया भागी रथ को गंगा दे दी और रावन ने लंका पाई हमरी बारी भोले बाबा क्यूं कर तुमने देर लगा आई खाली गोद है बाबा हमारी किरपा हो जाए तुम्हारी दो संतान जी दर पे खड़े हैं खाली हात जी पावन सोमवार व्रत गाथा श्रद्धा से जो सुनता सुनाता हो कल्यान जी पाता है शिव से वर्दान जी पाता है शिव से वर्दान जी दोनों की करुण पुकार माता पार्वती से सुनी नहीं गई भक्तों वो भुले नाथ से बोली स्वामी आपके दर से आज तक कोई भक्त खाली नहीं लोटा तो फिर क्यों आप इन्हें संतान का वर्दान नहीं दे देते भुले नाथ बोले प्रिये प्राणी अपने कर्मों के अनुसार ही निश्चित फल प्राप्त करता है इनके पूर्व जन्मों के कर्मों के अनुसार इस जन्मे इन्हें संतान का सुख नहीं है परन्तु मा गौरा ने एक नहीं मानी भक्तों वो भगवान शिर से बोली प्रभू इन्होंने अपनी पूरी शद्धा भक्ती के साथ आपके सोला सोमवार के व्रत रखे हैं फिर भला इन्हें मन इच्छित वर्दान क्यों नहीं मिलेगा इन्हें तकाल संतान का सुख प्रदान कीजिये प्रभू माता की हट के आगे भगवान शिव टिक नहीं पाए भक्तों और भगवान शिव ने सेट से ठानी को पुत्र प्राप्ति का वर्दान दे दिया परंतु पारवती से यह भी का सुनो गौरा इस बालक की आयू बारा वर्ष की है जो ही ये बारा वर्ष का होगा मृत्यू को प्राप्त हो जाएगा यह बात सेट से ठानी ने भी सुन ली थी फिर भी दोनों ने सोचा बारा वर्ष पस्चाज जो होगा सो होगा अभी ग्यारा वर्ष्टों सुक से बिताते हैं ये सोच कर दोनों पुत्र प्राप्ते की प्रतीक्षा करने लगे सुन्दर बालक गोद में आया मा बाबा ने लाड लडाया मिलकर शिव की भाती करते हर पल शिव का नाम सुमिर्थे ग्यारा वर्ष हो गए पूरण चिन्तित हो गया उनका तनमन हुए बेहाल जी मामा को बुलाया तत काल जी पावन सुमवार व्रत गाथा श्रद्धा से जो सुनता सुनाता हो कल्यान जी पाता है शिव से वर्दान जी देखते देखते दोनों का पुत्र ग्यारा वर्ष का हो गया भक्तों ग्यारा वर्ष का होते ही दोनों ने अपने पुत्र के मामा को बुलवाया उसे धेर सारा धंदे कर ये समझाया के आज से पूरे एक वर्ष तक अब तुम दोनों मामा भांजे तीर्थाटन करोगे हर तीर्थ पर यग्य भवन करते जाना भगवान शिव के नाम के भंडारे करवाते जाना और सदा भगवान शिव का अत्यंत प्रिय महामृत्युन्जे मंत्र का पाठ भी करते जाना और जिस दिन इसका बारेवा जनम दिन हो ध्यान रखना उस दिन तुम काशी विश्वनात मंदिर में होने चाहिए इस बात का विशेश ध्यान रहिए धेर सारा धन्धान्य लेकर दोनों मामा भांजा तीर्थाटन को निकल पड़े तीर्थाटन वो करते जाते यग्य हवन में ध्यान लगाते माहामरे त्युन्जे जाप वो करते शिव के नाम को रहते सुमिरते लगबग एक वर्ष धाबीता पड़ते रामायन और गीता सुबो शाम जी आगए काशी वाले धाम जी पावन सुमवार व्रत गाथा श्रद्धा से जो सुनता सुनाता हो कल्यान जी पाता है शिव से वर्दान जी पाता है शिव से वर्दान जी पाता है शिव से वर्दान जी भक्तों बालक के बारेवे जनम दिन की खड़ी भी आ गई अब उसे बारा वर्ष का होने में मात एक रात्री वची थी भक्तों माता पिता के वचना नुसार वो दोनों काशी के धाम में थे दोनों मामा भांजे पूरी रात यग्य हवन करते रहे महामृत्युन्जय मंत्र का जाप करते रहे भगवान भोले नात के नाम के अटूट भंडारे करवाते रहे परन्तु जैसे जैसे सूर्योदे की बेला आने लगी सेट से ठानी के पुत्र की तबियत बिगडने लगी और जो ही सूर्योदे हुआ भांजे ने अपने प्रान त्याद दिये मामा जोर जोर से विलाब कर भगवान शिव को पुकारता था और इधर उसका रुदन मा गौरा के कानों में पढ़ा मा शिव जी से बोली प्रभू ये विक्ती इतना कातर सुर में क्यों रो रहा है इसका रुदन मुझसे सह नहीं हो रहा आप क्रिपा कर इसे दर्श दीजिए और इसके कस्टों को दूर भगाईए भुले बाबा ने मा पारवती को बताया हे प्रिये ये वही वालक है जिसे मैंने वर्दान स्वरू सेट से ठानी को दिया था आज यह बारा वर्ष का फून हो गया है और मेरे कथनानुसार इसकी मृत्यू भी हो गई है इस पर मा पारवती बोली भगवन ये बालक पूरे एक वर्ष तक यग्यहवन दान पुन्य करता रहा आपका अति हितकारी महा मृत्यूंजय मंत्र का पाठ करता रहा तो फिर भला इसकी आकाल मृत्यू कैसे हो सकती है यदि ऐसा हो गया प्रभू तो आपकी भक्ती पर से भक्तों का विश्वास उठ जाएगा इसलिए बिना विलंब किये इस बालक को जीवन दान दे एक बार फिर भूले बाबा मा गौरा की हट के आगे हार गए भक्तों और बालक को जीवन दान दे दिया शिव ही जाने शिव की माया शिव मह मा कोई जान न पाया जीवन दान दिया बालक को उठ बालक ने नाम को गाया जै हो शिव शंकर्त पुरारी तुम भोले बाबा भंदारी दिना नात रे तेरे होते कोई ना अनात रे पावन सोमवार व्रत गाथा श्रधा से जो सुनता सुनाता हो कल्यान जी पाता है शिव से वरदान जी और उधर सेट से ठानी जो अब तक अश्रों की धार में डूबे हुए थी जब उन्हें ग्यात हुआ कि उनके पुत्र को जीवनदान मिल गया है तो मारे प्रसन्नता के भूले न समाए दोड़ कर भगवान शिव के चरणों में गिर गए और शत्धा भाव से शिव का गुणगान करने लगे इधर दोनों मामा भांजा नगर में वापस आ गए अब सारा परिवार मिलकर भगवान शिव की भक्ती करता सोमवार का व्रत बड़े विधी पूर्वक करता भगवान शिव को जला भी शेख देता सायकाल उजन आरतिकर भला हार करके शिव के प्रसाद को ग्रहन करता तो देखा आपने भक्तों जिस प्रकार सोमवार के पावन व्रत रखने से सेट से ठानी की हर मनो कामना पूर्ण हुई वैसे ही यदि कोई प्राणी इस घंभोर कलिउग में भग्वान शिव के पवित्र सोमवार के व्रत करता है उनहें जलान जले अरपित करता है उनका गुणगान करता है वो प्राणी जीवन में समस्त सुख भोक कर अंत में शिव लोग को प्राप्त करता है तो एक बार फिर पूरी शद्धा भाव से मेरे साथ बोलिए बोलिए शंकर भगवान के सोमवार व्रत जो कर जाए गंगा जल शिव लिंग पे चड़ाए व्रत कथा का पाठ करे जो चन्दन तिलक जो शिव पे चड़ाए पावन हो जाता है तनमन आजाता जीवन में सावन हो कल्यान रे पावन सोमवार व्रत गाथा श्रद्धा से जो सुनता सुनाता हो कल्यान रे पाता है शिव से वरतान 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 रे शिव से वरतान रे आम नमाशिवाय आम नमाशिवाय, हर हर भूले नमाशिवाय नमाः शिवाय ओम नमाः शिवाय हर हर भूले नमाः शिवाय नमाः शिवाय ओम नमाः शिवाय हर हर भूले नमाः शिवाय सुमेश्वराय शिवे सुमेश्वराय हर हर भूले नमाः शिवाय मल्लिकार जुन शिवाय हर हर भोले नमा शिवाय मल्लिकार जुन शिवाय हर हर भोले नमा शिवाय ओम नमा शिवाय ओम नमा शिवाय हर हर भोले नमा शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर बोले नमः शिवाय नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर बोले नमः शिवाय महकाल शिवाय शिव महकाल शिवाय हर हर बोले नमः शिवाय आमकार शिवाय शिव आमकार शिवाय हर हर भोले नमार शिवाय आमकार शिवाय शिव आमकार शिवाय अर हर भोले नमार शिवाय आमकार शिवाय आमकार शिवाय हर हर भोले नमार शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर बोले नमः शिवाय बैजनात शिवाय शिव बैजनात शिवाय हर हर भोले नमा शिवाय जजनक शिवाय शिव जजनक शिवाय हर हर भोले नाम शिवाय भीमा शंकराय शिव भीमा शंकराय हर हर भोले नाम शिवाय निमः शंक्राइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइशिवाइ नमखशिवाय हर हर भोले नमखशिवाय नमाशिवायो नमाशिवाय हर हर भोले नमाशिवाय रामेश्वराय शिवरामेश्वराय हर हर भोले नमाशिवाय नागेश्वराय शिव नागेश्वराय हर हर भोले नम शिवाय नागेश्वराय शिव नागेश्वराय हर हर भोले नम शिवाय नम शिवाय ओम नम शिवाय हर हर भोले नम शिवाय ओम नम शिवाय ओम नम शिवाय ओम नम शिवाय हर हर भोले नम शिवाय विश्वनात शिवाय विश्वनात शिवाय हर हर भोले नमा शिवाय विश्वनात शिवाय विश्वनात शिवाय हर हर भोले नमा शिवाय त्रमकेश्वराय शिव त्रमकेश्वराय हर हर भोले नमा शिवाय चंदकेश्वराय शिव चंदकेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय ओम नमह शिवाय ओम नमह शिवाय हर हर बोले नमह शिवाय नमः शिवायो नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय केदारे श्वराय शिव केदारे श्वराय हर हर भोले नमः शिवाय किदर श्वराय श्वदक्र श्वराय पर हर भोले नमाशिवाय घ्रिशन श्वराय हर हर भोले नमाशिवाय पिश्रीश दार्शिन पिश्रेश राई, पर हर भोले नमह शिवाय आमनमह शिवाय, हर हर भोले नमह शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर बोले नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर बोले नमः शिवाय गंगाधराय शिव गंगाधराय हर हर बोले नमः शिवाय जटाधराई शिवा जटाधराई हर भोले नमाशिवाई चाचाधरा शिव, चाचाधरा आए, हर हर भोले नमाशिवाए हर हर भोले नमाशिवाए ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर बोले नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हरे हरे बोले नमः शिवाय